नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं तेजी से बढ़ता digital media platform Vardaan express. Vardaan express के आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे छतरपुर के रेलवे स्टेशन की, जहां पर एक स्क्रीन लगाई गई है, एक नहीं बल्कि अनेकों स्क्रीन लगाई गई हैं डिस्प्ले, जिससे कि ये पता चल सके कि यात्रियों को कौन सी ट्रेन में बैठना है और वह ट्रेन कौन से प्लेटफॉर्म पर पहुंचेगी, और इसके साथ ही उसका समय सीमा जो निर्धारित की जाती है वो डिस्प्ले पर हाईलाइट होती है, जिसको लेकर नई डिस्प्ले लगाई गई है और महज एक हफ्ते डिस्प्ले चली है और उसके बाद डिस्प्ले बंद हो गई है। विस्तार से पूरी खबर बताएंगे और जानेंगे कि आखिरकार रेलवे विभाग द्वारा इस तरीके की लापरवाही जो की जा रही है, इसको लेकर यात्री किस तरीके से परेशान हो रहे हैं। लेकिन उसके पहले यहाँ पे छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, कहीं मत जाइए। ब्रेक के उस पार आपको बताएंगे छतरपुर के महाराजा छत्रसाल रेलवे स्टेशन में जो डिस्प्ले लगी है उसको लेकर किस तरीके की समस्याएं सामने आ रही हैं। छतरपुर शहर के मध्य शिक्षा के क्षेत्र में 1985 से स्थापित केयर इंग्लिश स्कूल सीबीएसई कक्षा नर्सरी से बारहवीं तक गणित, विज्ञान एवं कॉमर्स में देता है आधुनिक शिक्षा सहित भारतीय संस्कारों एवं प्रतिभा को सम्मान। इसके साथ ही समय समय पर खेलकूद एवं कल्चर एक्टिविटीज़। तो देर किस बात की, अपने बच्चों की बेहतर शिक्षा के लिए चुने केयर इंग्लिश स्कूल और प्रवेश के लिए आज ही संपर्क करें। हमारा पता care English school, bus stand, Chhatarpur. Break के बाद एक बार फिर आप सभी दर्शकों का स्वागत है vardaanexpress की इस वीडियो में। तो हम आपको बता दें, छतरपुर के महाराजा छत्रसाल रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की सुविधा के लिए डिस्प्ले लगाई गई है, जिसमें यहाँ पे जो यात्री हैं वो ये जान सकें कि हमारी ट्रेन कौन से प्लेटफॉर्म पर आएगी और उसका समय क्या रहेगा। तमाम चीज़ों को लेकर नई डिस्प्ले कई सारी लगाई गई हैं पूरे स्टेशन पर, जो कि एक हफ्ते तो चली लेकिन उसके बाद से बंद पड़ी हैं। ऐसे में यात्री लगातार परेशान हो रहे हैं और उन्हें पता भी नहीं चलता कि उनकी ट्रेन कौन से प्लेटफॉर्म पर आएगी और उस कितनी देरी से पहुंचेगी। अनाउंसमेंट में भी काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं, जिसके कारण यहाँ पे यात्रियों की एक परेशानी सामने निकल कर आई है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से ये पूरी डिस्प्ले बंद पड़ी हुई है और ऐसे में यात्रियों को असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। इसकी मांग सोशल मीडिया पे भी कई बार उठ चुकी है, समाचार पत्रों पर भी आ चुकी है, लेकिन रेलवे विभाग ने अभी तक कोई भी गौर नहीं किया। यही वजह है कि डिस्प्ले लगातार बंद है और यात्रियों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जब ट्रेन आती है तो एकदम से पता चलता है कि आपकी ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर किस पर आएगी, जिस कारण से यात्रियों को दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है और ऐसे में कई बार यात्री जल्दबाजी में पटरी से ही निकल जाते हैं, जिस कारण से कभी भी हादसा हो सकता है।
अगर वो फ्लाईओवर से ऊपर से जाते हैं तो उन्हें काफ़ी वक्त लगता है, इसलिए जल्दबाजी में वह पटरी से गुजर जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए और इस विषय को लेकर रेलवे विभाग को सचेत होना चाहिए, गौर करना चाहिए कि डिस्प्ले ठीक की जाए, पहली बात। दूसरी बात, पटरी जो क्रॉस करके लोग जाते हैं, यात्री जाते हैं, उन्हें भी रोकना चाहिए और ऐसे में सुरक्षा रेलवे विभाग को बढ़ाने की आवश्यकता है। तमाम चीज़ों को लेकर जिस तरीके से डिस्प्ले की समस्या सामने आई है, स्क्रीन जो जो आपने तस्वीरें देखी हैं उसमें हमने साफ तौर पर दिखाया है कैसे डिस्प्ले सारी बंद पड़ी हैं और यहाँ पे एक नहीं कई डिस्प्ले, दर्जनों डिस्प्ले लगी हुई हैं जो अभी भी बंद हैं। ऐसे में रेलवे विभाग को सुधार की सख्त ज़रूरत है और हम अपने वीडियो के माध्यम से यही कहेंगे कि अगर रेलवे विभाग हमारा यह वीडियो यह खबर देख रहा हो तो तत्काल यहाँ पे सुधार करें ताकि यात्रियों को किसी भी प्रकार की असुविधा का सामना ना करना पड़े। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स पर जरूर सुझाव दीजिए। इसके अलावा छतरपुर के रेलवे स्टेशन पर जो अव्यवस्थाएं हैं उसको लेकर आप क्या राय रखते हैं और किस तरीके से यहाँ पे समस्या का सामना आप लोग भी कर चुके हैं, वह अपना अनुभव भी शेयर कर सकते हैं। फिलहाल vardaanexpress की इस वीडियो में इतना ही। अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए।